Welcome to PhysichemAcademy. तो आज एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं। एक्चुअली जिन बच्चों ने IIT JAM qualify कर लिया है तो उनके लिए एक गाइडेंस प्रोग्राम है, काउंसलिंग प्रोग्राम के बारे में, किस तरीके से IIT JAM का काउंसलिंग होता है। मैं एन आई टीज़ के बारे में बिल्कुल बात नहीं कर रहा हूँ। एन आई टीज़ की अलग से काउंसलिंग होती है जिसको सी सी एम एन के नाम से जाना जाता है। इसके बारे में डिटेल वीडियो मैं बनाऊँगा, तो उसके लिए थोड़ा सा वेट करिए। फिलहाल सी सी एम एन की कोई आपको तैयारी नहीं करनी है। सबसे पहले जो तैयारी करनी है वो IIT JAM के काउंसलिंग की करनी है, ठीक है। सबसे पहली जो काउंसलिंग होती है वो IIT JAM की होती है, सी सी एम एन की बाद में आती है उसके बाद। तो घब-, घबराने की ज़रूरत नहीं है। वन बाय वन पूरी डिटेल बताऊंगा कि भैया IIT JAM के लिए कैसे कैसे आपको काम करना होता है। कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, या लाइव वीडियो देख रहे होंगे तो लाइव वीडियो के दौरान पूछ लेना। जो भी तुम्हारी इच्छा हो वैसे तुम पूछ सकते हो मुझसे, ठीक है। जो भी डाउट हो उसको मैं कोशिश करूँगा कि पूरी तरीके से तुम्हारे सॉल्व कर लूँ, ओके, ठीक है। हो सके तो शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपको चाहिए, ठीक है। और या आपको वीडियो जो है उसमें लगा कि इन्फॉर्मेटिव है भैया, कुछ काम किया हमारे, तो यार कर सकते हो ऐसा, ठीक है। अच्छा जी, चलिए शुरू करें फिर आज की जो कहानी है उसको शुरू करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से तुम्हारा IIT JAM में जो है काउंसलिंग प्रोसेस आगे को बढ़ रहा होता है। देखो, आईआईटी जो है गुवाहाटी यहाँ पे करा रही होगी पेपर जैम 2023 का। तो जो भी बच्चे IIT JAM qualify कर रहे हैं उनको ध्यान रखना है कि no hard copy of document send करने हैं, आपको कोई हार्ड कॉपी सेंड नहीं करनी है। आपको जो 21 आई आई टीज़ है जैम स्कोर कार्ड 2023 का जो स्कोर कार्ड है उसके आधार पे टेस्ट देती है। कोई इंटरव्यू नहीं होता है, साफ-साफ लिखा है कोई इंटरव्यू नहीं होगा। एप्लीकेशन फ़ी जो है वो छः सौ रुपये है for candidate of any category. Her category के कैंडिडेट को छः सौ रुपये पे करने हैं अगर वो जैम की काउंसलिंग में पार्ट लेना चाह रहा है। Offer of seat would be email, SMS या वेब पोर्टल पे आपको मिल जाएगा। अच्छा चलिए फिर बात करते हैं कैसे कैसे काम करना है। इंपॉर्टेंट डेट्स आपको पता चल जाएंगी। अभी एग्जाम हुआ है तो अप्रैल से मई के बीच में आपका एडमिट जो, अ, जी ओ ए पी एस यानी कि जैम का जो है एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। फिर उसके बाद, अ, डिक्लेरेशन जून, मई जून के बीच में आपकी फर्स्ट काउंसलिंग की सीट आती है, फिर दूसरी लिस्ट आती है, फिर तीसरी लिस्ट आती है और फिर फाइनल चौथी लिस्ट आती है, ठीक है। तो क्या करना होता है मैं बता देता हूँ one by one, general information के साथ साथ आगे को बता देता हूँ, ओके। तो ध्यान से समझना, जो अकेडमिक प्रोग्राम्स है अलग अलग आई आई टीज़ में वो आपको गिवन है कि भैया कौन सी आईआईटी से क्या क्या होता है। आईआईटी ज़्यादातर जो ऑफ़र करती है वो क्या ऑफ़र करती है, वो बेसिकली आपको केवल और केवल यही ऑफ़र करती है, ठीक है, यानी कि पीएचडी, अ, एमएससी ऑफ़र करती है। बट ये जो इंस्टीट्यूट है आईआईएससी, यहाँ पे एमएससी प्रोग्राम है और साथ ही साथ एमएससी पीएचडी प्रोग्राम है। Indian Institute of Petroleum IIPE यानी कि ये जो है यहाँ पे भी एमएससी अप्लाइड जियोलॉजी से आप कर सकते हो। Indian Institute of Science Education and Research IISERs, जितने भी आइजर है वो जैम का स्कोर कार्ड जो है वो लेते हैं। J N C A S R जो है वहाँ पे आप Integrated पीएचडी कर सकते हैं। अच्छा जी, बहुत बढ़िया। अब देखना ध्यान से, गड़बड़ मत करना, जैसे बता रहा हूँ वैसे ही फिल करना, ठीक है। Application process, application for JAM 2023 must be submitted through online candidate portal आपका खुल जाएगा यहाँ पे वेबसाइट पे, जब भी आएगा आपको इन्फॉर्मेशन बता दी जाएगी। छः सौ रुपये आपको पे करने होंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, द फॉलोइंग डॉक्यूमेंट, आपको जितने भी आपके डॉक्यूमेंट है उनको स्कैन करके पीडीएफ फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है, जहाँ पे आपका हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, बहुत बढ़िया, ट्वेल्थ की मार्कशीट, जो डिग्री है वो अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है, क्वालिफाइंग डिग्री मैंडेटरी है वैसे लिखा हुआ है यहाँ पे स्टार लगा के, बट नहीं है तो इसके लिए अंडर टेकिंग का ऑप्शन होता है, ठीक है। Marksheet of all semesters, यानी कि बीएससी की है तो first year, second year, third year सबके डॉक्यूमेंट होने चाहिए। जनरल कैटेगरी के लिए जो है document national certificate, birth certificate और आधार कार्ड चल जाएगा, वैसे इसी से काम चल जाएगा। कैटेगरी डॉक्यूमेंट, अगर आपने कैटेगरी फिल की है तो आपको कैटेगरी डॉक्यूमेंट वहाँ पे पेश करना पड़ेगा, ओके। तो आप ये सब एप्लीकेशन फिल करेंगे, the application form will not be considered if the fee is not received. तो आपको फ़ी फिल करके अपना एडमिशन फॉर्म फिल कर लेना है, ठीक है। समझ गए ना क्या करना है। ये डॉक्यूमेंट तुम्हें रेडी रखने हैं, टेंथ, ट्वेल्थ, अपनी बीएससी की मार्कशीट, सर्टिफिकेट, सारी चीज़ें, ठीक है। ये जब भी एप्लीकेशन फॉर्म आएगा आपको ये सारी चीज़ें क्या करनी पड़ेगी, ऑनलाइन फिल करनी पड़ेगी। Is this clear? Yes. अब आपने फिल कर दिया, बस रिलैक्स हो जाना है। आपको ईमेल के थ्रू जैसे ही जैम का पहली कट ऑफ आएगी, है ना, यानी कि पहली कट ऑफ जब जैम की आएगी, जितने सारे कैंडिडेट हैं वो अराउंड टू और थ्री वीक के अंदर आ जाती है एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के बाद। तो पहली कट ऑफ आएगी तो आपको क्या आ जाएगा, मेल आ जाएगा, या आपके जो पोर्टल है स्टूडेंट पोर्टल, वहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अच्छा देखो, मान लो आपको फर्स्ट काउंसलिंग में आपने IIT Delhi भरी थी या आईआईटी जो भी भरी थी तुमने, वो मिल गया, है ना, या तुम्हें पहली काउंसलिंग में मान लो आईआईटी गुवाहाटी मिली, ठीक है, और तुम्हें आईआईटी गुवाहाटी नहीं, तुम्हें इससे अच्छी आईआईटी चाहिए, ठीक, गुवाहाटी नहीं चाहिए मुझे, मुझे क्या चाहिए, आईआईटी गुवाहाटी से बेहतरीन आईआईटी अगर मिल जाए तो मेरा सपना जो है वो साकार हो जाएगा, समझ रहे हो ना। मुझे क्या चाहिए, मुझे आईआईटी गुवाहाटी नहीं चाहिए भैया, मुझे चाहिए आईआईटी गुवाहाटी से बढ़िया, यानी कि आईआईटी गुवाहाटी से ही अच्छा मिल जाए मुझे कुछ, ये चाहिए मुझे, समझ रहे हो। तो क्या करेंगे, तो आपके पास जब आपका नाम आ जाएगा तो आपके पास तीन चॉइसेस होंगी वहाँ पे, ठीक है। तीन क्या क्या चॉइसेस होंगी, जैसे ही रिजेक्ट आप एक्स, मतलब आपके पास पोर्टल पे आपके पास तीन ऑप्शंस दिखाई देंगे। पहला एक्सेप्ट एंड फ्रीज, ये ऑप्शन उन बच्चों को चूज करना होता है जो कि जिनको कि अपनी प्रेफर्ड आईआईटी मिल गई है। जैसे किसी ने आईआईटी बॉम्बे चाहा था तो आईआईटी बॉम्बे मिल गई, तो आप ये ऑप्शन टिक करो, बिल्कुल मोह माया से दूर हो जाओ, है ना। By choosing this option the application can not accept upgrade the seat. आपने जो मिला है उसको एक्सेप्ट कर लेना है और एक्सेप्टेंस फ़ी देनी है सात हज़ार आठ हज़ार जो भी है।
फिर आपने ऑप्शन चूज किया एक्सेप्ट विद अपग्रेड, तो यहाँ पे आपके पास पॉसिबिलिटी है कि आपको नेक्स्ट राउंड की काउंसलिंग में अपने कुछ करना नहीं है, ये ऑप्शन चूज करना है। जैसे ही अगर आपको आईआईटी मिली, जैसे मैंने कहा ना आईआईटी गुवाहाटी मिली, आपको नहीं चाहिए थी, तो आपने एक्सेप्ट कर लिया अपग्रेड विद अपग्रेड के ऑप्शन के साथ। एप्लीकेशन फ़ी आपको पे करनी पड़ेगी उस आईआईटी की, जैसे छः हज़ार सात हज़ार जो भी है वो उस वक्त पे करनी पड़ेगी। ये ध्यान रखना, बहुत बार क्वेश्चन पूछते हैं बच्चे कि सर मैंने एक्सेप्ट और फ्रीज का ऑप्शन चूज किया, क्या मुझे फ़ी पे करनी पड़ेगी? Yes, you have to pay the fee at that time, है ना। कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना यार, है ना। कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, जो भी सवाल है पूछ लेना बच्चों। तो ये ऑप्शन वो बच्चे चूज करने हैं जिनको अपनी आईआईटी को अपग्रेड करना है। तो जैसे ही ये ऑप्शन चूज करोगे तो आपका मतलब तुम्हें आईआईटी जो तुम्हें मिली वो पक्की हो गई और अगली राउंड की काउंसलिंग में तुम्हें उससे अच्छी आईआईटी मिल सकती है, ठीक है। ये ऑप्शन उनको जिनको चाहिए ही नहीं आईआईटी, तो ये ऑप्शन तो आप भूल जाओ कि ये वाला ऑप्शन आपको चूज करना है, ठीक है। एक्सेप्ट एंड फ्रीज या एक्सेप्ट विद अपग्रेड का ऑप्शन चूज करना है। Applicant with directed to online payment through the portal, seat booking fee आपको दस हज़ार रुपये पे करनी है जनरल ओबीसी कैंडिडेट को, और पाँच हज़ार रुपये दोनों कंडीशन में। मैंने कहा ना इस कंडीशन में और इस कंडीशन में, या तुम एक्सेप्ट कर लोगे सीट को या अपग्रेड करोगे, दोनों केसेस में तुम्हें हज़ार रुपये का एप्लीकेशन फ़ी देनी है, ठीक है। अब आपने अपग्रेड का ऑप्शन चूज़ किया तो नेक्स्ट राउंड की काउंसलिंग में आपको मान लो फिर से अच्छी आईआईटी मिल गई आपकी जो तुम्हें पसंद है या जो आईआईटी तुम्हें चाहिए कि मुझे भाई IIT दिल्ली चाहिए, बॉम्बे चाहिए, मिल गई, तो आपने क्या कर दिया, उसको एक्सेप्ट कर दिया। नहीं करोगे तो अगेन वही ऑप्शन एक्सेप्ट और फ्रीज का ऑप्शन आएगा तीन, तो एक्सेप्ट और फ्रीज के ऑप्शन को चूज करोगे, ठीक है, फिर अगले राउंड की काउंसलिंग में जा सकते हो, समझ गए। फिर फाइनली थर्ड राउंड की काउंसलिंग आएगी और फिर फाइनली फोर्थ राउंड की काउंसलिंग आएगी। तो समझ गए, जैसे किसी बच्चे को फोर्थ राउंड में आईआईटी मिल रही है तो उसको तो सीधे सीधे उसको एक्सेप्ट कर लेना है। किसी को अगर थर्ड राउंड की काउंसलिंग में कोई आईआईटी मिली, वो वेट करना चाहता है चौथे राउंड की काउंसलिंग के लिए तो कर सकता है, यानी कि एक्सेप्ट और अपग्रेड का ऑप्शन उसके पास अवेलेबल है। हर एक आईआईटी की वेबसाइट गिवन है, ठीक है। प्रोग्राम कौन कौन से होते हैं आईआईटीज़ में, इंटीग्रेट आईआईटीज़ में जनरली जो है क्या होता है मैं बता दूं आपको, आईआईटीज़ में एमएससी होती है, Integrated पीएचडी आईएसआर वगैरह में होती है। एक बार बात कर लेते हैं अलग अलग आईआईटी में कितनी सीट्स है, ठीक। टॉप की आईआईटी के बारे में बात करूँ, बस सारी आईआईटी को नहीं कंसीडर करूँगा। एमएससी करनी है फिजिक्स में आईआईटी बॉम्बे से तो 24 सीटें हैं, पर एक सीट पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए रिजर्व है, ओके। और ईडब्ल्यूएस जनरल कैंडिडेट के लिए 23 सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए 5 सीटें हैं, ओके। ओबीसी एनसीएल के लिए 15 सीटें हैं, एससी के लिए 9 सीटें हैं, एसटी के लिए 5 हैं, टोटल 60 सीटें हैं एमएससी के लिए। कहाँ पे? आईआईटी बॉम्बे में। केमिस्ट्री के लिए टोटल सत्तावन सीटें हैं, जनरल के लिए 21 सीटें हैं यहाँ पे, ओके। तो यहाँ पे जनरल की सीटें फिजिक्स में कुछ ज़्यादा है थोड़ा सा। मैथ्स में टोटल अड़तीस सीटें हैं, कम सीटें हैं मैथ्स में आईआईटी बॉम्बे के अंदर। बायोटेक में है टोटल 35 सीटें आईआईटी बॉम्बे के अंदर, ओके।
आईआईटी दिल्ली में देखें फिजिक्स में टोटल अड़सठ सीटें हैं, बहुत ज़्यादा है। केमिस्ट्री में भी अड़सठ है, मैथ्स में भी अड़सठ है, इकोनॉमिक्स में पच्चीस है, ठीक है। और फिर कहाँ बात करते हैं, धनबाद में छियासठ सीटें हैं केमिस्ट्री में, मैथ्स में पचपन है, फिजिक्स में भी पचपन है, टोटल मैट्रिक्स दे रखा है। ओके, ये सेम रहता है, मैट्रिक्स यही रहेगा, चेंजेस नहीं आने वाले हैं। तो ये कुछ आई आई टीज़ है, जैसे आईआईटी कानपुर में देखें तो टोटल फोर्टी नाइन सीटें हैं केमिस्ट्री और मैथ्स में, फिजिक्स में अड़तीस सीटें हैं। ओके, खड़गपुर में फिजिक्स में देख रही होंगी तुम्हें डुअल पीएचडी प्रोग्राम है, फिफ्टी नाइन सीटें हैं फिजिक्स के अंदर, एमएससी पीएचडी प्रोग्राम में। ओके, और फिर बात करते हैं मंडी, पटना, इन सब में सीटें आपको दिख रही होंगी। आईआईटी रुड़की में भी अच्छी सीटें हैं, फिजिक्स में तीस सीटें हैं। ओके, तो ये सीट मैट्रिक्स है, मेरी बात समझ गए। अब आपको क्या स्टेप चूज करना है वो समझ गए होंगे, ठीक है ना। जो स्टेप अब आपको चूज करना है, आई होप यू अंडरस्टूड कि भैया क्या ऑप्शन चूज करना है। एप्लीके जो काउंसलिंग है उसके लिए वेट करना है, वो आपके पोर्टल पे आ जाएगी। जिन बच्चों के पास अंडर मतलब सर्टिफिकेट नहीं है वो अंडरटेकिंग बना सकते हैं, यहाँ पे अंडरटेकिंग का जो है वो मिल जाएगा तुम्हें, परफॉर्मा मिल जाएगा अंडरटेकिंग के लिए। ओके, ई डब्ल्यू एस के लिए परफॉर्मा मिल जाएगा, सारे बच्चों के लिए परफॉर्मा मिल जाएगा। जो भी आपके पास जो है सर्टिफिकेट नहीं होगा उस सर्टिफिकेट के लिए आपको उसकी जगह पे क्या कर देना है, उसकी जगह पे अंडरटेकिंग का जो फॉर्म है वो फिल करना है। कोई भी डाउट हो please let me know, comment section में बता देना, I will help you in the IITJAM counselling process. Okay.